हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रेशमा और आज हम सीखेंगे रो या फिर कॉलम को कैसे हाइड या फिर अनहाइड करते हैं। इसमें आपको शॉर्टकट भी तरीका बताऊंगी और अगर आपको शॉर्टकट याद नहीं रहता है तो हम मेन्यू से भी कैसे कर सकते हैं वो भी सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मेरे पास कुछ डेटा है, पर इसमें से ये जो रो है जो कि कौशिकी वर्मा का डेटा है, पर मैं इसे हाइड करना चाहती हूँ फॉर सम रीजन, तो कैसे करेंगे? रो को पहले सिलेक्ट करना है। रो को सिलेक्ट करने के लिए आप शॉर्टकट से भी सिलेक्ट कर सकते हो, शिफ्ट स्पेस बार से, और कीबोर्ड से प्रेस कर दीजिए कंट्रोल नाइन। आप देखोगे हमारा रो यहाँ से हाइड हो चुका है। जितने भी आप रोज को हाइड करना चाहते हो सिलेक्ट कर लो और कंट्रोल नाइन प्रेस करना है, आप देखोगे हाइड हो गया। सिमिलरली अगर आप रो को अनहाइड करना चाहते हो तो आपको थोड़ा सा फर्स्ट एंड लास्ट के रेंज को सिलेक्ट कर लेना है और प्रेस कर देना है कंट्रोल शिफ्ट नाइन। आप देखोगे हमारा रो अनहाइड हो चुका है। सिमिलरली अगर आप कॉलम को हाइड करना चाहते हो तो कॉलम को हाइड करने के लिए आपको कॉलम को सिलेक्ट करना है। कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए प्रेस कर दीजिए कंट्रोल स्पेस बार और आपको कीबोर्ड से प्रेस कर देना है कंट्रोल जीरो। आप देखोगे हमारा कॉलम यहाँ पर हाइड हो गया है। या फिर अगर कोई और भी कॉलम आप एक साथ हाइड करना चाहते हो तो इस तरीके से सिलेक्ट कर लो और कंट्रोल जीरो प्रेस कर दो, आपका कॉलम यहाँ पर हाइड हो चुका है। अगर आप चाहते हो इसे अनहाइड करना तो आपको सिंपली सिलेक्ट कर लेना है थोड़ा सा एडिशनल कॉलम को फर्स्ट एंड उसके बाद वाले को, और प्रेस कर दीजिए अल्ट ओ सी यू। आप देखोगे हमारा कॉलम यहाँ पर अनहाइड हो गया है। सिमिलरली यहाँ पर भी हमारा कॉलम था तो मैंने फर्स्ट और उसके बाद का कॉलम को सिलेक्ट कर लिया है और प्रेस कर दीजिए अल्ट ओ सी यू। हालांकि इसे shortkat दूसरा भी है जिसमें हम कंट्रोल शिफ्ट और जीरो प्रेस करते हैं, पर वो काफ़ी समय ये काम नहीं करता। इसके लिए आप अल्ट ओ सी यू का ज़्यादा यूज़ कर सकते हो कॉलम को अनहाइड करने के लिए। अब ये तो थी शॉर्टकट से अनहाइड करने की बात या फिर हाइड करने की बात, लेकिन अगर आप चाहते हो इसे शॉर्टकट मुझे याद नहीं रहता, आप मुझे मेन्यू बताइए मैम, तो कैसे कर सकते हैं मेन्यू बार से, वो भी देख लेते हैं। तो हमें करना क्या है, कॉलम को इस तरीके से माउस से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर फॉर्मेट ऑप्शन में जाना है, इसमें हाइड एंड अनहाइड ऑप्शन में जाना है। आप क्या हाइड करना चाहते हो, यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है हाइड कॉलम, क्लिक कर दोगे आपका कॉलम यहाँ पर हाइड हो गया है। सिमिलरली अगर आप रो को हाइड करना चाहते हो, सिलेक्ट करना है और फॉर्मेट ऑप्शन में जाके यहाँ पर हाइड अनहाइड पे क्लिक करके हाइड यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा रो। आप देखोगे हमारा रो यहाँ पर हाइड हो चुका है। अब इसे अनहाइड करना है तो भी सेम तरीके से आप कर सकते हो। आपको इस तरीके से रो को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर फॉर्मेट में जाना है और यहाँ पे हाइड अनहाइड पे क्लिक करके अनहाइड रोज, यहाँ पे आप इस तरीके से एक्स्ट्रा को सिलेक्ट करके अनहाइड कॉलम कर सकते हो। देखो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल चुका है, तो ये हमारा अनहाइड हो गया है।
एक और तरीका है रो या फिर कॉलम को हाइड या फिर अनहाइड करने का। आपको सिंपली कॉलम को सिलेक्ट कर लेना है या फिर उस रो को सिलेक्ट कर लेना है और राइट क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको हाइड या फिर अनहाइड का ऑप्शन मिल जाता है। तो इस तरीके से हमारा कॉलम हाइड हो चुका है। अगर आपको रो को हाइड करना है, सिलेक्ट करना और राइट क्लिक करके देखना, आपको यहाँ पे हाइड ऑप्शन मिल गया है। सिमिलरली आप चाहते हो इसे अनहाइड करना, अगेन सेम प्रोसीजर फॉलो करना है, सिलेक्ट करना, राइट क्लिक करके अनहाइड, आपका कॉलम अनहाइड हो गया। रो को भी अनहाइड करने के लिए आपको सिलेक्ट कर लेना है इस तरीके से रो को और इसे अनहाइड कर लेना। इस तरीके से हाइड या फिर अनहाइड करने का शॉर्टकट और लॉन्ग कट दोनों तरीका मैंने आपको बता दिया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। ऐसी इंटरेस्टिंग ज्ञान के लिए like, subscribe and share to computer Mitra.